बहुजन समाज की हर खबर पाने के लिए सब्सक्राइब करें Ambedkarite People's Voice और बेल आइकन दबाएँ।
हाँ बैट्समैन Noratram Loroli, आप देखना शुरू कर चुके हैं Ambedkarite People's Voice। एक बकावत आपने सुनी होगी कि एक मयान में तीन तलवार, दो तलवार नहीं रुक सकती, लेकिन बिहार में विधानसभा के चुनाव है और एक ही जगह पर तीन नेता बड़े-बड़े और तीनों एक साथ कैसे रह सकते हैं, क्योंकि सब में होड़ है अपने आप को सबसे बड़ा साबित करने की। दलितों का हितैषी बनने का नाटक करना कोई आसान काम नहीं है। आपको बता दें कि बहुत ही छोटी सी एक सिस्टम है जिसके चलते दलितों को पांच साल के लिए बेवकूफ बनाया जाता है, उनका मसीहा बन जाते हैं लोग। और आपको बता दें कि आज सत्तर साल आज़ादी के बाद भी दलितों पर होने वाले अत्याचारों की संख्या लगातार बढ़ रही है, उनके ऊपर होने वाले जुल्म ज्यादतियों की संख्या, लेकिन उनकी किसी को चिंता नहीं है। सिर्फ सबसे बड़ा दलित नेता बनने की चाहत हर किसी में है। आज देश के अंदर एक छोटा सा संगठन चलाने वाला व्यक्ति भी यही ख्वाब देखता है कि मैं दलितों का सबसे बड़ा नेता बन जाऊं। और आपको बता दें कि बड़ी से बड़ी राजनीतिक पार्टियां चलाने वाले लोगों के भी मन का यही इच्छा रहती है कि वो दलितों का नेता बन जाए। बिहार में विधानसभा के चुनाव है और एनडीए की अगर हम बात करें यानी बीजेपी की, एक तरफ सब लोग कहते हैं कि बीजेपी दलितों की विरोधी है, लेकिन दूसरी तरफ बीजेपी के अंदर दलित नेताओं की भरमार हो चुकी है। यानी एनडीए जो गुट है, एनडीए के अंदर एक तरह से आपको बीजेपी का जो गठबंधन है उसके अंदर दलित नेताओं की बहुत बड़ी लंबी फहरिस्त है। जब बीजेपी के जो नेता है दलितों के, यानी बीजेपी पार्टी के अंदर जो दलितों के नेता है उनको तो अगर हम छोड़ दें तो उनकी गठबंधन सहयोगी पार्टी के अंदर चिराग पासवान अपने आप को बहुत बड़ा दलित नेता साबित करने में लगे हुए पिछले कई दिनों से लगातार चिराग पासवान आपको बता दें कि ट्विटर के माध्यम से, लेटर के माध्यम से, प्रेस वार्ता के माध्यम से लगातार दलित पिछड़े आदिवासियों के मुद्दों को लेकर काफी सक्रिय हैं। इसके अलावा हम बात करें जीतन राम मांझी की, जीतन राम मांझी भी लगातार दलितों का बड़ा नेता होने का दावा कर रहे हैं। लगातार बड़ी बड़ी बातें जीतन राम मांझी की तरफ से सामने आ रही है। इसके अलावा हम बात करें जेडीयू की यानी नीतीश कुमार की पार्टी से, तो उनकी पार्टी के अंदर भी महेश्वर हजारी जैसे बड़े नेता दिग्गज आपको पता है ही। इसके अलावा अशोक चौधरी जो कई दिनों से जो जेडीयू के नेता है, बड़े नेता कद्दावर माने जाते हैं, वो भी है। तो यानी कि कुल मिलाकर हम समझने की कोशिश करें तो एक ही तलवार के अंदर यानी कि एनडीए गठ के अंदर बहुत सारे दलित नेता है और उन तमाम दलितों के नेताओं का एक ही लक्ष्य है किसी भी तरीके से अपने आप को दलित नेता बड़ा साबित करना। और बड़ा साबित करने के लिए उनको क्या करना होगा, उनको यह करना होगा कि एनडीए के गुट के अंदर उनको सबसे ज्यादा सीटें, यानी कि जिस प्रकार से उनको सीटें मिलती है उस हिसाब से अगर वो वोट परसेंट सबसे ज्यादा जो पार्टी वोट लेगी उसी के हिसाब से आपको बता दें कि नेक्स्ट टाइम में उन्हें गठबंधन में जगह मिलेगी, उनको मुख्यमंत्री का पद भी मिल सकता है। तो यानी कि बहुत बड़ा एक अपॉर्चुनिटी दलित वोट बैंक के नाम पर राजनीति जो है हमेशा से होती आई है। और खासतौर से बिहार ने दलितों के बहुत सारे नेता दिए हैं, लेकिन बिहार के दलितों की जो दशा और दिशा है वो बिल्कुल भी नहीं सुधरी है। यहीं से आपको बता दें बाबू जगजीवन राम है, मीरा कुमार जो कि कांग्रेस के लोकसभा अध्यक्ष भी रही हैं। इसके अलावा आपको जीतन राम मांझी, रामविलास पासवान जैसे बहुत बड़े दिग्गज दिग्गज नेता है जो भारत की राजनीति में कद्दावर नाम उनके जाने जाते हैं, वो भी यहाँ से आए हैं दलितों के। लेकिन इसके बावजूद भी जो छवि बीएसपी की बनी है उत्तर प्रदेश में या महाराष्ट्र के अंदर बाबा साहब अंबेडकर या उनकी पार्टी की बनी है, वो छवि बिहार में कोई क्रिएट नहीं कर पाया। मिलेंगे इस नए वीडियो नए अपडेटों के साथ, तब तक आपसे लेते विदा। लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर करना।